कि फिफ्टी प्लस कोश्चन इन वन वीडियो नमश्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल वेंदर स्टेडिया को जी के पर फेंड्स आज आपके लेकर आए हूँ अगर आपको हर कोशन के चार अप्शन दे जाएंगा अगर आपको इन मैंसे किसी भी कोशन पहले से आता है आप कमेंट वाक्स में कमेंट रहें जरूर बताना तो स्टार्ट कर लेते हैं फॉर्स कोशन है फेंस कोशन बिसी के लिए पूछा गया था कि बर्दोली सत्तर को लाँच किसने गया था फॉर्ट फरबरी नाइटीन ट्वेंट इट को अंसर क्या हो जाएगा आप्शन बी यानि कि बलाबाई बटेर लॉंच दा बर्दोली सत्तर गर्या ऑन फॉर्थ फरबरी नाइटीन ट्वेंट इट इंपोर्टन कोशन है कई वारे गिजा में पूछा गया है कि आप स्टार्टन कोशन एक बारे गिजा में पूछा गया फिर्टन कोशन इसी लेवल के होंगे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे वैसे बैसे कोशन का जो लेवल है वो बढ़ता चले जाएगा तो आपने वीडियो के एंद तक जुरूर्वर बने रहना है अप्शन कोशन है कई बारे गिजा में पूछा गया है अप्शन कोशन है कई बारे गिजा में पूछा गया है अप्शन कोशन है कई बारे गिजा में पूछा गया और फिर आपको इसके डेट भी पता होना चाहिए यह कब हुआ था कौण से इयर में होता था आट से क्या हो जाएगा नाइटीन नाइटीन इसको भी याद रखी यह भी एगिजा में पूछा जाता है अगर एग्जेक्ट डेट इसकी डेट थर्टीन एप्रिल है जब बसाक्षी का दिन बसाक्षी जब डेए मनाय जाता है शाइए उस दिन ही हत्याकांट हुआ था निशलते हैं फॉमंग दा फॉलिंग उर्दू पॉइट वास इन्वाइटे तो सेकिन थर्ड राउंड टेवल कॉन्फरेंस आप्शन आर फैस एहमद फैस आप्शन बी जोश महलवादी आप्शन बी महमद महलवादी आप्शन सी महमद इकबाल आप्शन दी फिराख गोरकपूरी तो आप्शन से क्या हो जाएगा आप्शन सी यानि की महमद इकबाल वाज उर्दू पॉइट वास इन्वाइट टो एंड थर्ड राउंड टेवल कॉन्फरेंस इंपोर्टेंट कोशन है कई बार एक्जा में पूछा गया नसलते हैं महादमा गंधी गेव दो कॉल डू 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 रिंग दा ऑफ्शन खिलाफत मुवमेंट अप्शन बी नॉन कोपरेशन मुवमेंट ऑफ्शन सी सेबर डिस और इस मूवमेंट अप्शन डी कुट इंडिया मुवमेंट आन्चे क्या हो जाएगा ऑफ्श आन्चे को एंतर जरूर देखना मैं आपको इस चैनल मेंशाई क्वार्टिन दिया जाता है जो आपके एक्जाम के लिए काफी यूसफुल है आपके लिए मैंने आलिडी बहुत सारा कंटेंट डार लगा जीकर से लेटर जो आपके एक्जाम के लिए काफी यूसफुल है तो फैंडो सारी वीडियो आप एक्जाम से पहरे जरूर देख लेना नेशले देखे हैं आप्शन क्या हो जाएगा आप्शन सी यानि की मुहम्मद अली जिन्ना फैंडों आप्शन कोशन है ये भी कई बार एक्जाम में पूछा गया नेशले देखे हैं तो आप्शन क्या हो जाएगा आप्शन बी यानि की दा पासिंग दा क्विट इंडिया रेजलुशन इंपोर्टन कोशन है कई बार एक्जाम में पूछा गया है नेशले देखे हैं बार एक्जाम में पूछा गया था कि इन में से किसको मदर आफ इंडियन रेवलुशन बोला जाता है इन जाता था ये जाता है चार अप्शन देखे ते आप्शन रार रोजनी नाइडियो आप्शन बी कस्टूरबा गांदी आप्शन सी मैडम बेकाईजी कामा एंड आप आप्शन सी यन awakened me sólo कि गुदी कामा, हुई रिगादैस सा बल्भी ओंट ऐसनी आसे कामः, वा रिगाल ये, ने क्झा जापोला आप्शन देख्वा无च खाने आप्शों अनु इपागांध उन इ लोग माने जाप्शन राय स्ट外 और लोग माने जाता है आंप्शन दिर आ आरे समाज, आंसे क्या हो जाएगा, option A, यानि की ब्रमो समाज, राजा राम मोहराई वास दा फाउंडर राफ तो आंसे क्या हो जाएगा, option A, यानि की ब्रमो समाज, important question है, कई बार एक जाम में पूछा गया है, नेशलते हैं, who initiated the movement to form the Indian National Congress, option R, आनि बसंद, option B, A, O, हूँ में, option C, W, C, बनाद जी, and option D, गांदी जी, तो आंसे क्या हो जाएगा, option B, यानि की A, O, हूँ में, who initiated the movement to form the Indian National Congress, इस तो आंसे क्या हो जाएगा, option A, sorry, option B, यानि की A, O, हूँ में, important question है, कई बार एक जाम में पूछा गया, नेशलते हैं, which governor general is associated with doctrine of Laplace, options are, Lord Rippon, option B, Lord Dalogy, option C, Lord Benteke, and option D, Lord Curzon, तो आंसे क्या हो जाएगा, option B, यानि की Lord Dalogy, governor general is associated with, with doctrine of Laplace, important question है, कई बार एक जाम में, पूछा गया, नेशलते हैं, the call of back to Veda was given by, option R, Swami Vivekananda, option B, यानि की Swami Sarswati, Swami Dhanu Sarswati, option C, और वंदो घोष, and option D, Raja Ram Mohan Roy, answer is option B, यानि की Swami Dhanu Sarswati, give the call of back to Vedaas, important question है, कई बार एक जाम में, पूछा गया, नेशलते हैं, Simon Commission was by quoted by nationalist leader of India, because they felt that it was and only I was, option B, all the members of the commission were English, option C, the members of the commission were biased against India, and option D, it did not meet the demand of Indians, answer क्या हो जाएगा, option B, यानि की all the members of the commission were English, that's why Simon Commission was by quoted by the nationalist leader of India, important question है, कई बार एक जाम में पूछा गया, friends अगर आपको ये content अच्छा लग रहा, please video को like और minion 10 friends share जरूर करिएगा, आप हमें Instagram, Telegram और Facebook जाइन कर सकते हो, आज बरेंदर स्टडियाई को जीके, नश्र जाएँ, the editor of Young India and Horizon was optional Nehru, option B, Ambedkar, option C, Mahatma Gandhi and option D, सुभास चंदर बोस, आज़ेज option C, यानि की Mahatma Gandhi was the editor of Young India and Horizon, next question, who of the following attended all the three round table conferences, each question सभी को आता होगा, options R, B, Ambedkar, option B, M, Amalwi, option C, बलवाई, पटेल and option D, Gandhi जी, तो आज़ेजी क्या हो जाएगा, option A, यानि की, B, Ambedkar, who attended all the three round table conferences, important question है, कई बार एक exam में पूछा गया, तो हैं, basically, यहाँ पर कुछ कोशन और बन जाते हैं, जो आपके exam के लिए important, जैसे कि अगर आप से यह पूछा जाए, कि जो यह तीनों round table conferences थी ना, यह कौन-कौन से year में होई थी, तो आपको यह पता होना चाहिए, तो प्लीस आप एक बार जुरूर देखेंगे, इसके regarding भी आपको एक यह दो कोशन, कभी किसी ना किसी exam में देखने को पका ही मिलेगा, अगर हम बात करें, first round table conference कि वो कब होई थी, तो आँची क्या हो जागे, 1930s में, second के बात करें, तो हुआ था, 1931 और जो third round table conference थी, वो हुई थी, 1932, तो यह आपके लिए years important है, तो आप इनको कहीं note याद जरूर कर लिजिएगा, निशलते हैं, who was the founder of अलिगर मुमेट, option R, साइद अमीर अली, option B, मौलवी, चिराग अली, option C, साइद अली खान, and option D, अब्दूल आलिम शारार, अंसे क्या हो जाएगा, option C, यानि कि सर साइद अमेट खान, was the founder of अलीगर मुमेट, important question है, कई बार एक रिज़ा में पूछा गया, निशलते हैं, who among the falling was the first vicery of India, option Lord Rippan, option B, Lord Karzan, option C, Lord Mountbatten, and option D, Lord Canin, तो आइसे क्या हो जाएगा, option D, यानि कि Lord Canin was the first vicery of India, important question है ये भी, next question, who gave the title of महा माना to the Mother Mohan Malviya, option C, B, दादा बाइन रोजी, option C, Gopal, Krishnan Gokhli, and option D, Mahatma Gandhi, answer is option D, Mahatma Gandhi gave the title of महा माना to Mother Mohan Malviya, next question, role act 1990 was enacted during the period of option D, Lord Chancellor, Lord William, option C, Lord Minton and option D, Minton, option D, Lord Bintick, अंचे क्या हो जाएगा, option A, यानि कि Lord Chalford, important question है, कई बार है कि जाम में पूछा गया, role act को black act से नाम से भी जानते हैं, आप इसको भी याद रखें, next लेते हैं, who gave the title of सर्दार to बल्ला भाइपर टेल, option A, महात्मा गांदी, option B, बिनोवा वावे, option C, बुमेंटा बर्दोली, and option D, पीजनदा गुजराद, fence question B, C के लिए पूछा गया था, कि जो भलावाईपर टेल थे न, उनको सर्दार का title जो था, किस ने दिया था, चार option दिए थे थे, option A, महात्मा गांदी, option B, बिनोवा वावे, option C, बुमेंटा बर्दोली, and option D, पीजनदा गुजराद, आंचे क्या हो जाएगा, option C, यानि की, बुमेंटा बर्दोली हो गिव दा टाइटल, सर्दार दू भलावाई पटेल, important question है, कई बार एकिज़ा में पूछा गया, अब friends, कुछ students के मन में doubt होगा, कि इसका answer जो है, वो option A होना चाहिए, महात्मा गांदी, but actually में इसका answer जो है, महात्मा गांदी ना होकर, बुमेंट सा बर्दोली है, आप इसको correct करिएगा, क्योंकि कई बुक्स में, आपको यह महात्मा गांदी ही मिलेगा, जो कि गलत है, इसका जो सही answer है, option C, यानि की बुमेंट सा बर्दोली, next question, who makes the following, also launch a home rule, movement in India, apart from any business, option R, अरवन्दो गोष, option B, बाल गंगादा तिलिक, option C, गोपाल, पूच्छा गया, जो दें, the Swaraj Party was founded by whom in 1923, option C, option B, सर्दार भलाबाई पतेल, option C, लाला राजपत्राई, and option D, बार गंगादा तिलिक, option is, अंचिज, option A, यानि की C, यार दास, who founded the Swaraj Party in 1923, next question, which among the following, which among the educational commission, focus mainly on primary and secondary education, options are, अंचिए क्या हो जाएगा, option A, यानि की Hunter Commission, among the education commission, focus mainly on primary and secondary education, important question है, यह भी कई बार एक इसाम में पूछा गया, friends, अगर आपको यह content अच्छा लगाएगा, please video को like और mini one 10 friends share जूब करें, आप हम Instagram, Telegram और फिजो जाने कर सकते हो, as brain the study IK को जीके, और फिजो आप चैनल की playlist रूजा करिएगा, आपके लिए मैंने already बहुत सारा content डाला है, जैसे कि मैंने environment की series start की हो, जिसके regarding मैंने 10 to 12 parts already डाल चुका हूँ, उसके बाद मैंने science GK की series भी start की हुई है, regarding मैंने कुछ videos डाल लिए हैं, आपके exam के लिए important है, जोग्राफिक GK मैंने series start की है, और साथ में 8000 question की series मैंने start की हुई है, तो वो सारी important videos हैं, जो आपके आने वाले exam के लिए important हैं, आप एक बार उनको जाके जरूर देखिएगा, नेचे लेते हैं, फू स्टार्टे दा न्यूस पेपर शोम परकाश, आप्शन आर देरने सास्पाथी, आप्शन भी राजा, राम मोहन राय, आप्शन C, ईश्वर चंदर विद्यसागर, आप्शन D, सुरिंदर नाथ पेनर जी, आप्शन C, इश्वर चंदर विद्यसागर, वू स्टार्टे दा न्यूस पेपर, सुम परकाश, इंपोर्टेंट कोशन है, कई बार एक एजाम में पूछा गए, आप्शन आते हैं, इन विच एर दा पाकिस्तान रिशन रिशन वास अडॉप्टेट वाइ, बार जाम अचर भार इसलिस्ते कि आते हैं, आपिस्ट पाकिस्तान में अचरो, next question Mahatma Gandhi delivered his first published speech in India at options are Bombay, Lucknow, Champal, Baranasi. The answer is option D, यानि की भारानसी. next question, what Satyagraha was held at Nagpur in 1923? options are Salt Satyagraha, option B, Individual Satyagraha, option C, Riot Satyagraha, and option D, Flag Satyagraha. answer is option D, यानि की Flag Satyagraha, Flag Satyagraha was held at Nagpur in 1923. important question है, कई बारे गिजा में पूछा गया है, निस्टेते हैं, the civil disobedience movement was led in the North West Frontier Provenants, why option are, Sheikh Mohammed Abdullah, option B, Khan Abdul Ghaffar Khan, option C, Dr. M. A. Ansari, and option D, Seva Singh Thikriwala. answer क्या हो जाएगा, option B, यानि की Khan Abdul Ghaffar Khan, who led civil disobedience movement in the North West Frontier Provenants. next question, who was the founder of Devasmaj, option R, Shiv Narayan Agnihotri, option B, Swami Dhanan Saswati, option C, Vivekanand, and option D, Radha Khan Dev, तो आँचे क्या हो जाएगा, option A, यानि की Shiv Narayan Agnihotri was the founder of Devasmaj, यानि की Devasmaj की स्थापना किसे ने की, तो आँचे हो जाएगा, option A, Shiv Narayan Agnihotri, important question है, कई बारे गिजा में पूछा गया, friends, जो other social and culture अपराई जैसे की, Brahmo स्थापना किसने की, तो आँचे हो जाएगा, राजा रामौन राए, अमित्य सबा किस्था किसने किया था, तो आँचे हो जाएगा, राजा रामौन राए, अगर आपसे ये पूछाए, कि प्रात्ना स्थापना किसने की, तो आंसर हो जाएगा स्वामी द्यर्न सस्वती ने अगर हम बात करें रामा कृष्ण को उसके सवापर कौन है तो आंसर क्या हो जाएगा विवेका अनन्द अगर हम बात करें वेदा समाज की तो उसके जो सवापर को कौन है तो वो है सिधालिला नाइडू अगर हम बात करें धरमा, सबाकी, उसको किसने स्टार्ट किया तो आंसर क्या हो जाएगा, गोपाल, हरी देशमुक, अगर हम बात करें, सब्वेंट आफ इंडियो साइटी को स्टार्ट किसने किया तो आंसर हो जाएगा, गोपाल, क्रिशन, गोखले, सेवा समिति को स्टार्ट किसने किया तो आ हो जाएगा हिदरनात कुनुर्जू अगर हम बात करें अरादा स्वामी मुमेंट को किस ने स्टार्ट किये था तो आंच से क्या हो जाएगा तुलसी राम पॉपली नोनेश शिव दयाल साहिव या फिर स्वामी महराज अगर हम बात करें देवा समाज के दूबर मैं बता चु कोशन कहीं ना कहीं हर एकजाम में एक या दो कोशन पूछा ही जाता है तो जितने मैंने आपको बताए इनको आप नोट जरूर कर लिजेगा और यह वेरी वेरी इंपोर्टेंट है आपके आने वाले एकजाम के लिए नेक्स कोशन हो मंग दा फालिंग है नॉट पार्टिस इन दा सेकंड रांटेबल कोंफरेंश नेक्स कोशन नेम दा फ्रेंच कमांडर हुवस दिफीटि इन दा बैटल आफ विंद वाश इन सेविंटी सिक्षी और अगर आप यह पूचा है कि जो बैटल विंद वाश ता वो कब हुआ आंस से क्या हो जाएगा आप्शन आप्श देट भी याज रखे क्योंकि यह भी कई वार एकजाम में पूच्छ जाती है नेक्स वाश देजें विच वाश दा फिर्स टेट एंडर डॉक्ट्राइन ओफ लाप लेश अंडर दलो जी और नातपूर आप्शन बी सतारा आप्शन दी संभल पूर तो आज से क्या हो आप्शनार थोमस मुन्रो आप्शन सी हाल्ट मैकेंजी आप्शन सी लॉड कॉर्ण वालिस और आप्शन दी रॉड क्लीफ आएंचे क्या हो जाएगा ऑप्शन बी यानि की हाल्ट मैकेंजी हू इंटर्ड्यूस महलवारी सिस्टम इंपोर्टेंट कोशन है कई बार एक रि आप्शनी न्वाव फुदू आप्शन क्या हो जायेगा ऑप्शन सी यानि की मीर जाफर बैटरेड सिराज उदौर्ण इंद बैटल उपलेजि इन 1757 देट भी यारा कि कब वी थी बैटल उपलेजी तो आप्शन क्या हो जाएगा 1757 इंपोर्टेंट वी कई बार एक्जाम में पूछा जाता है next question तिपूस finally defeat came at the hand of optional lord will see option b lord convalis option c lord delo ji and option d john shawre it तो आंचे क्या हो जाएगा option a क्या निकी lord will see important question कई बार रह गया जा में पूछा गया friends अगर आप यह पूछा जाए कि जो जमीनदारी system था या फिर permanent settlement system था उसको start किस ने किया था तो आंचे क्या हो जाएगा Lord Convalis ने हाला कि इसको plan किस ने किया था तो आंचे क्या हो जाएगा John Shoray अगर हम बात करें कि जो rightory system था उसको start किस ने किया तो आंचे क्या हो जाएगा Lord Thomas Munro और Alexander Reid ने आब इन तीनों system को याद रखेगा permanent की settled कि किस ने start किया तो हो जाएगा Lord Convalis rightory system किस ने start किया तो आंचे क्या हो जाएगा Lord Thomas Munro and Alexander Reid और महलवारी कुस ने किया तो start answer हो जाएगा उसका answer हो जाएगा Halt McG यह तीनों याद रखेगा कई बार एगजाम में पूछे जाते हैं तो आंचे क्या हो जाएगा option D यानि कि Metcalf was also known as a liberator of press important question कई बार एगजाम में पूछा गया और French इन्हों ने एक एक्ट पास किया था था press act of 1835 जिसको हम liberator of press भी बोलते हैं यह दोनों question important है कई बार एगजाम में पूछे गए हैं नेच्छे लते हैं थियोस फिस्ट एजुकेशनिस्ट एंड इंडियन नेशनल लीडर इस डिस्क्रिप्शन फिस्ट फिस्ट तू अफ्शनार मदर मोहन मालविया प्रशाद मुखर जी तो आंचे क्या हो जाएगा आप्शन सी यानि की एनी बिसंट नेच्ट कोश्चन हो फांड़ दा धर्म सवा धर्म सवा इन कॉलकता अप्शनार गोपी मोहन देव आप्शन सी भी भाई भालक सिंग आप्शन सी साइध एहमद आप्शनी रादा कान द देवास फांड़ दा धर्म सवा इन कॉलकता नेक्स्ट कोश्चन दा अथर अधर दपवर्टी एंड अन बिटिश रूर इन इंडिया इस आप्शन दार फिरोश शाह मेहता आप्शन भी बदरोधिन त्याप जी आप्शन सी महात्मा गांदी और अप्शन डी दादा भाई निरोडी वास रघा फांड़ ऑन वाफ अन डी लिटिश रूर इन इंडिया इंडिया इंपोर्टन कोश्चने कई बर आखवा में पूछा गया एन इस क्या हो चाएगा हो was the founder of Prathnas March important question है कई बार एक इजाम में पूछा गया next question the first session of Indian National Congress was held under the present presidency of option A.O. human option B. B. Mahalwarji option C. Badrudh Intyap जी and option D.W.C. winner जी answer is option D. यानि कि first session of Indian National Congress was held under the presidency of answer is option D. यानि कि WC winner जी important question है कई बार एक इजाम में पूछा गया जाते हैं the first sense X was conducted in India at the time of optional Lord Dufferin, option B. Lord Litton, option C. Lord Mayo and option D. Lord Rippon. तो आज़े क्या हो जाएगा option C. यानि कि Lord Mayo the first sense was conducted in India at the time of Lord Mayo very very important question. Next question who introduced doctrine of Laplace? Option A. Lord Wilson, option B. Warren Hastings, option C. Lord Canon and option D. Lord Deloji. आज़े क्या हो जाएगा option D. यानि कि Lord Deloji who introduce doctrine of Laplace? Important question है कई बार exam में पूछा गया, अगर आपसे यह पूछा जाए कि सबसे पहले इंडियन रेलवे को open किस ने किया था, तो आज़े क्या हो जाएगा? Lord Deloji. अगर आपसे यह पूछाए कि पोस्टर डिपार्टमेंट को किस ने establish किया था, इंडिया में तो आज़े क्या हो जाएगा? Lord Deloji का भी किया तो आज़े क्या हो जाएगा? अगर आपसे यह पूछाए कि इन्होंने एक पोस्टे स्टेंप का भी इशू की गए इसको हम बोलते हैं सिंचिड द्वाक इसको भी याद रखे, यह भी एक्जाम में पूछे जाता है अगर आपसे यह पूछे जाए कि तो आंचर क्या हो जाएगा? Lord Deloji, आप इसको भी याद रखी गया यह दोनों कोशन कई बार एक जाम में पूछे जाए हैं आपके लिए important निस्रत हैं और कार्म वाल इस आप्शन भी इस एसको भी लोकल सैल्फ गवर्मेंट एक्ट ऑफनी और कॉन वाल इस newspaper option b promote freedom of the press option c restrain newspaper published in indian language and option d कर freedom of the press in general answer is option c यानि के restrain newspaper published in indian language the vernacular press act of 1870 adopted by lord liter attended to restrain newspaper published in indian language very very important कई बार एक रिजाम में पूचा कहा गया निस्ट रहें विच बिटिक्स गवर्मेंट इंट्रूस्ट पोस्टे stamp in india options are lord deloji option b lord ocarine option c lord canyon and option d lord william ventech तो answer is option a यानि की lord deloji who introduced post a stamp in india important question है कई बार एक रिजाम में पूचा गया कब की तो answer क्या हो जाएगा 1852 next question where did mahatma gandhi first try the weapon of satyagrae option b चांपारण option b बर्दूली and option dhandy आंचे क्या हो जाएगा option a यानि की in south africa mahatma gandhi first try the weapon of satyagrae next question which reformer from maharashtra was known as lokita wadi option r pandit ramabai option b gopal kristian gokle option c mg rande and option d gopal haridashmukh answer is option d gopal haridashmukh reformer from maharashtra was known as lokita wadi important question है कई बार एक रिजाम में पूचा गया है निश्रते हैं who among the following was the first governor general governor general of india option r lord emerson option b lord william ventech option c charles metr cliff and option d robert cliff easy question सभी को आता होगा answer है इसका option b यानि की lord billiam ventech was the first governor general of india basically यहां पर एक question और बन जाता है जिसका जो answer है आपने मुझे comment आपको यह बताना है कि जो india का पहला इंडिया का जो पहला वाइसरी थे न वो कौन थे next question तो फैंड यह 50 plus question थे modern history gk के अगर आपको यह content अच्छा लगा प्लीज वीडियो को लाइक और आप हमें इंस्टाग्राम टेलिग्राम और फेज़ों कर सकते हो आज वरेंदर स्टेडिया को जी के और फैंड्स आप हमारे चैनल को भी सुरह आदा कि आपको नेस्ट वीडिया अपडेट जल्दी जल्दी मिल जाए थैंक यू सुराच में वीडियो प्लीज लाइक शेयर और कमेंट मिलते हैं नेक्स बिले आचे टाव वेकर पर थैंक यू सो मुच और विश्यो आपकमिं एक्जाम